अरे वाह, कितना अच्छा मौसम है बाहर आज, कितनी खिली खिली धूप निकली हुई है इतने दिनों बाद, इतनी बर्फ़ चारों तरफ, और उसके बाद आज ऐसा खिला खिला मौसम देखकर तो एनर्जी आ गई। मन करता है कि आज कुछ नया बनाया जाए।
आज छुट्टी का दिन और इतना बढ़िया मौसम, तो मन के कुछ स्पेशल किया जाए। तो मैंने कहा चलो fridge में देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है। बस
जब मैंने fridge खोल कर देखा तो आप देख सकते हैं कितना सारा लेफ़्ट ओवर मेरे पास रखा था। तो हमने सोचा चलो इसी से कुछ बनाते हैं और बस सबको खिलाते हैं।
ये तो आपके साथ भी होता होगा कि fridge में कितना कितना सामान रखा रहता है और हमें याद ही नहीं रहता, या हम सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं आज यूज़ कर लेंगे या उसे कल यूज़ कर लेंगे, है ना, बट वो हमें याद नहीं रहता और वो सामान हमारे पास इकट्ठा होता रहता है। तो चलिए आज इसी से कुछ मज़ेदार बनाते हैं और देखते हैं क्या करते हैं। चलिए आपके साथ चलते हैं और कुछ नया बनाते हैं, कुछ चटपटा बनाते हैं और बस सबको खुश करते हैं। चलिए तो फिर।
और जब मैंने अपना fridge खोला तो मुझे एक डब्बे में थोड़ी सी बिरयानी दिखी, थोड़ी सी आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी दिखी। तो मैंने कहा चलो इससे कुछ नया बनाते हैं। तो हमने cutlets बनाने के लिए शुरुआत कर दी। इसके लिए मैंने एक प्लेट के अंदर बिरयानी डाली, बिरयानी के अंदर मैंने थोड़ी सी कटी हुई प्याज डाल दी है, थोड़ी सी मैंने आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी डाली और देखिए मैं इसको चम्मच से मिलाने की कोशिश कर रही हूँ, बट अल्टीमेटली मुझे अपने हाथ यूज़ करने ही पड़ेंगे, और नहीं तो यहाँ आप पोटैटो मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ मैंने बिरयानी मेरे पास रखी थी तो मैंने उसको यूज़ किया है। आप कोई से भी चावल आपके पास रखे हों उसको ले लें, कोई सी भी सूखी सब्जी हो उसको मिला लें। इवन अगर आपके पास कोई दाल भी हो तो आप वो भी इसके अंदर मिला सकते हैं, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, उसकी आप फ़िक्र मत कीजिए। और देखिए उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर दो ब्रेड पीसेस ले लिए हैं और उनको थोड़ा सा पानी में डिप कर सकते हैं आप। मैंने थोड़ा सा स्क्वीज़ कर लिया है पानी के अंदर, बहुत प्रॉपरली स्क्वीज़ करके, और मैंने इसके अंदर मिला दिया है। और साथ में मैंने मिला दिया हरी मिर्चें, इसमें थोड़ा सा धनिया भी जाएगा। और बहुत अच्छे से आपको इसको अपने हाथों से मिला लेना है, जैसे मैं मिला रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से ही मिल जाएगा। इसका आलू का अगर थोड़ा सा हार्ड हो तो उसे तोड़ लीजिए, या कोई भी और सब्जी आप मिलाना चाहते हैं तो मिला लें। यहाँ मैंने आपने देखा मैंने मसाले नहीं डाले हैं, बहुत कम डाले हैं, क्योंकि बिरयानी में भी अपना मसाला होता है और जो आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी है उसमें भी अपना मसाला था। तो देखिए बस मैंने अब इसको ऐसे करके एक शेप दे दी। आप कोई सी भी शेप दे दीजिए, मेरे को ओवल शेप पसंद आई तो मैंने ओवल शेप दे दिया। आप राउंड भी बना सकते हैं। आप थोड़ा सा इसके अंदर अगर आपके पास कुकी कटर हो तो आप उससे भी काट के डिफरेंट शेप दे सकते हैं। देखिए कितना सुंदर ये बन के तैयार हो गया है। और बस उसके बाद आप इसको थोड़ा सा जो रवा होता है, सूजी होती है, उसके अंदर रोल कर लें तो इससे इसका क्रिस्प बहुत अच्छा आता है। या फिर आपके पास अगर ब्रेड क्रम्स हों तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर वर्मिसिली हो तो आप उसके अंदर भी इसको रोल कर सकते हैं, जिससे कि इसका क्रंच बना रहे। और उसके बाद मैं इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको शैलो फ्राई किया है।
अगर आप चाहें, अगर आप रवा वगैरह डालना नहीं चाहते, बाहर कोट करना नहीं चाहता है, तो आप वैसे ही बना के इसको शेप देकर और फ्राई कीजिए, बहुत बढ़िया बनते हैं। तब इसको दोनों तरफ से मैं गोल्डन गोल्डन सेक लूँगी और उसके बाद बस ये हमारे बन के तैयार हो जाएंगे एक बढ़िया सा स्नैक। तो आप जब भी कभी ऐसा होता है कि कई बार हमारे घर में मेहमान आ जाते हैं और हमारे पास कुछ ऐसा नहीं होता कि हम उनको बना कर खिला सकें, पर तब उस टाइम घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम सबों के fridge में कुछ ना कुछ ज़रूर लेफ़्ट ओवर होता है, बस उसे झटपट निकालिए और जैसे मैंने ये बनाए हैं वैसे आप भी बनाइए। तो देखिए मेरे गोल्डन गोल्डन ये बन के तैयार हो गए हैं, क्रिस्पी गोल्डन तो बन के तैयार हो गए हैं। तो मैंने अब क्या किया, इसके ऊपर हरे धनिए की चटनी लगा दी है और बस इसके ऊपर थोड़ा सा मैं टोमेटो केचप लगाऊंगी और बस ये सर्विंग के लिए तैयार है। तो आप भी ऐसे ही बनाइए और बना के अपने फ्रेंड्स या फैमिलीज़ को खिलाइए और बस उनका दिल जीतिए। बहुत अच्छा लगता है कुछ बनाना है किचन में, अगर हम कुछ experiment करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। और इस टाइप के जो experiment होते हैं ना, जिससे वाहवाही मिले, उससे तो मन खुश हो जाता है। तो बस आप लोग भी मेरे साथ ये बनाइए और मुझे बताइए आपको कैसा लगा, मुझे सुन के बहुत अच्छा लगेगा। चलिए तो फिर टेस्ट करते हैं इसको और आपको बताते हैं कि कैसा है। चलिए।
तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने bell icon नहीं दबाया तो प्लीज़ उसे दबा दीजिए, जो कि आने वाली हर न्यू वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मेरे साथ मिलकर बनाइए। कुछ कमेंट करना है तो कमेंट कीजिए। या किसी और दूसरी रेसिपी के लिए या आपकी खुद भी कुकिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो please feel free to contact me, like you can message me या आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। I will feel happy to solve your queries. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay happy, stay healthy and stay safe.